हेलो दोस्तों, तो, तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस को भी ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए। ऑप्शन डी जो है 134 के लिए राइट आंसर हो जाएगा। 133 तक हमने पिछले वीडियो में डिस्कस कर लिया था। हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शन डी एसिटिलीन इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगर आप गूगल करेंगे तो आपको एथिलीन भी देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ बात कृत्रिम रूप से पकाने की की गई है। जो एथिलीन होता है वो भी फास्टर रिपनिंग यानी पकाने के लिए यूज़ होता है फ्रूट्स को, बट ये जो प्रोड्यूस किया जाता है एथिलीन ये नेचुरली किया जाता है प्लांट से प्रोड्यूस। जबकि बात करें एसिटिलीन की तो ये कृत्रिम रूप से फलों को पकाने के लिए यूज़ किया जाता है। तो क्वेश्चन में कृत्रिम रूप से ही पूछा है, इसलिए 134 का डी जो है सही ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 135 हमसे पूछा गया है, लाउड स्पीकर ट्रांसफॉर्म, लाउड स्पीकर बदलता है। ऑप्शन सी थर्टी वन थर्टी फाइव के लिए राइट आंसर हो जाएगा। इलेक्ट्रिक एनर्जी को साउंड एनर्जी में कन्वर्ट करता है, ट्रांसफॉर्म करता है आपका लाउड स्पीकर। जब आप बोलते हैं लाउड स्पीकर में, वो जो भी आप बोलते हैं उसकी साउंड जो है वो इलेक्ट्रिक एनर्जी जो है उसको साउंड एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है, यानी विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में। ऑप्शन सी 135 का राइट आंसर था। 136 देख लेते हैं। इसमें पूछा गया है, जब एक दौड़ता हुआ घोड़ा अचानक रुक जाता है, सवार आगे की ओर झुक जाता है, प्रभावी गति का नियम है। तो अगर घोड़ा एकदम से रुक जाए तो उस पर बैठा जो घुड़सवार होता है वो एकदम से आगे को झुक जाता है, तो किस वजह से ये झुकता है? 136 का ए जो है राइट आंसर हो जाएगा, फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन। तो जब एक घोड़ा घोड़ा दौड़ता हुआ अचानक रुक जाता है तो उस पर सवार जो घुड़सवार है वो आगे की तरफ झुक जाता है, तो प्रभावी गति का नियम जो लगता है इस पे first law of motion applicable होता है। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उस घुड़सवार के शरीर का निचला हिस्सा घोड़े के साथ विश्राम में आ जाता है, लेकिन ऊपरी भाग जो है गति के जड़त्व के कारण गति को बनाए रखता है, तो इसलिए जो है आगे की ओर झुकता है घुड़सवार, या उसको झटका लगता है, झटका नहीं बोलेंगे, वो आगे की तरफ झुकेगा। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। वायुमंडलीय दाब किससे मापा जाता है? ऑप्शन डी बैरोमीटर इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। तो बैरोमीटर उपकरण का प्रयोग होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर या वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए। बैरोमीटर में एक ग्लास ट्यूब होती है, शीशे की ट्यूब, उसमें जो है मरकरी होता है। तो जैसे जैसे प्रेशर बढ़ता है वैसे वैसे जो है मरकरी ऊपर जाता है, तो उससे पता चलता है कि वायुमंडलीय दाब कितना है। 137 का डी राइट ऑप्शन था, 138 देख लेते हैं। ऑप्शन बी इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। How do we better know riboflavin, तो विटामिन बी टू। राइबोफ्लेविन एक दवा है जो आपके शरीर में राइबोफ्लेविन के निम्न स्तर को रोकती है और इसका इलाज करती है। राइबोफ्लेविन विटामिन बी है। यह आपके रक्त कोशिकाओं, मस्तिष्क, त्वचा और पाचन तंत्र के स्वास्थ्य को बनाए रखता है। यह दवा टैबलेट के रूप में आती है। तो ये कोशिकाओं के विकास के लिए ऊर्जा उत्पादन और वसा, स्टेरॉइड्स और दवाओं के टूटने से हुए कोएंजाइम्स का एक प्रमुख घटक है, घटक है राइबोफ्लेविन। ऑप्शन बी 138 बी, 138 का बी राइट ऑप्शन था। हाइड्रोफोबिया का अक्षरश शब्द क्या है? तो what does hydrophobia literally mean? Option A right answer हो जाएगा फियर ऑफ वाटर। अगर आप गूगल करेंगे तो हाइड्रोफोबिया का मतलब होता है पानी के प्रति आकर्षण की कमी या पानी से भय या डर। तो ऑप्शन ए 139 के लिए राइट आंसर है। ऑप्शन बी की बात करें तो फियर ऑफ एनिमल्स को जूफोबिया के नाम से जाना जाता है, Z W O P H O B I A, zoophobia. और किसी को अगर सिर्फ कुत्ते से ही डर है, जानवर जो कुत्ता होता है उसी से अगर डर, डर हो तो इसको साइनोफोबिया कहा जाता है। जो कुत्तों से अधिक अत्यधिक डरते हैं उनको साइनोफोबिया की बीमारी हो सकती है, ये साइनोफोबिया हो सकता है। बात करें फियर ऑफ हाइट की, तो जिसको ऊंचाई से डर लगता है उसको एक्रोफोबिया कहते हैं। तो एक्रोफोबिया की वजह से ऊंचाई से डर लगता है। 139 का ए राइट ऑप्शन था। 140 देख लेते हैं। Scientific name for blood cancer is option B leukaemia. तो 140 का बी राइट ऑप्शन है। यहाँ देख सकते हैं आप, ब्लड कैंसर एक प्रकार का कैंसर जो आपकी रक्त कोशिकाओं को प्रभावित करता है। ल्यूकेमिया जो कि ऑप्शन में है, लिम्फोमा और माइलोमा रक्त कैंसर के कुछ आम प्रकार हैं। इसके भी, भी प्रकार होते हैं जिसमें एमपीएन और एस एमडीएस कहा जाता है। तो तीन नाम हो सकते हैं तीन प्रकार के ब्लड कैंसर के। ल्यूकेमिया ऑप्शन में दिया गया है, जबकि लिम्फोमा और माइलोमा नहीं है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा इस हिसाब से। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 141 इसमें पूछा गया है
Oxide NOx this organic compound.
chemical formula for laughing gas is nitrous oxide. Option C 144, 141 का राइट आंसर है। और कई बार इसका फॉर्मूला भी पूछा जाता है, तो केमिकल फार्मूला एन टू हो जाएगा इसका। Nitrous oxide is an oxide of nitrogen with chemical formula N two O. देख सकते हैं आप, देख सकते हैं आप। This is organic compound in colourless and non flammable at room temperature. It is also known as nitrous और लाफिंग गैस। तो 141 का सी नाइट्रस ऑक्साइड। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 142। एक कटा हुआ सेब जब हवा में खुला रखा जाता है तो कुछ समय पश्चात भूरा हो जाता है। यह स्थिति, यह किसकी उपस्थिति के कारण होता है?
ऑप्शन ए 142 के लिए राइट आंसर है। सेब में आयरन अधिक मात्रा में होता है, उससे उसके कटे जाने काटे जाने पर वायु में ऑक्सीजन के संपर्क में आने पर आयरन ऑक्साइड बनता है और आयरन ऑक्साइड जो है भूरा या फिर थोड़ा हल्का वो लाल कलर या इसको भूरा कलर का बोल सकते हैं, तो इसकी वजह से भूरा हो जाता है कटा हुआ सेब। ऑप्शन ए राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मछलियों और टेंटपोल में श्वसन अंग होते हैं, respiration organs of fishes and tadpoles जो होते हैं वो जो यंग फॉर्म ऑफ फ्रॉग यानी जो, जो मेंढक का बच्चा कह लें उसको, या मछली और मेंढक के बच्चे में श्वसन अंग होता है। ऑप्शन बी गिल्स इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा, जिनको हम गलफड़े बोलते हैं। टेडपोल्स और मछलियों में गलफड़े होते हैं जो उन्हें पानी के अंदर सांस लेने के लिए मदद करते हैं। जैसे जैसे टेडपोल्स वयस्क मेंढक के रूप में विकसित होते हैं, वे अपने गलफड़े खो देते हैं और फेफड़े विकसित कर लेते हैं। मछलियों में आमतौर पर गिल्स ही रहते हैं। कुछ प्रकार की मछलियाँ हैं जो कि फेफड़े भी, जिनमें फेफड़े भी होते हैं। जनरली जैसे टेडपोल्स होते हैं, पहले वो गलफड़ों से सांस लेते हैं और बाद में फेफड़े उनके डेवलप हो जाते हैं। मछलियों में ऐसा नहीं होता है। मछलियाँ जो हैं गिल्स से ही या गलफड़ों से ही सांस लेती हैं, या कुछ प्रकार की जो मछलियों की श्रेणी है उनमें फेफड़े भी होते हैं। ऑप्शन बी 143 का राइट आंसर था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, बच्चों में रिकेटस बीमारी किसकी कमी के कारण होती है? ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, दो तीन वीडियो पहले भी हमने क्वेश्चन डिस्कस किया था। रिकेट्स या जिसको हम सूखा रोग भी बोलते हैं, वो बच्चों में जो है विटामिन डी की कमी के कारण होता है। इससे जो है हड्डियों का विकास रुक जाता है, बच्चों की हाइट भी कई बार नहीं बढ़ती है इसकी वजह से। और विटामिन डी के साथ साथ जो है कैल्शियम या फॉस्फेट की कमी के कारण भी जो है रिकेट्स रोग हो सकता है, पर मेनली जो है विटामिन डी की कमी होती है तब ये रोग होता है बच्चों में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हु डिस्कवर्ड एंटीबायोटिक्स, तो ये भी क्वेश्चन पहले आ चुका है। मेरे को लगता है नीचे तीन चार क्वेश्चन जो हो पहले आ चुके हैं पिछले वाले क्वेश्चन पेपर से। तो ऑप्शन बी जो है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। तो penicillin was the first ever antibiotic, Alexander Fleming found it in the year 1928। Pneumatics किसका अध्ययन है? तो 146 का डी राइट ऑप्शन है, सिक्के और पदक या कॉइन्स एंड मेडल्स, इसके लिए राइट ऑप्शन हो जाएगा। न्यूमेटिक्स आप सर्च करेंगे तो उसका मीनिंग ये होता है, माफ़ कीजिए न्यूमिस्मेटिक है ये, तो मुद्रा संग्रहण इसके लिए हिंदी में वर्ड है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। माफ़ कीजिए कुछ क्वेश्चन हम पिछले वीडियो के ही डिस्कस कर लिए हमने, चलिए रिवीजन हो गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 154 में है, Which mirror is used in vehicle for rear view? तो जो रियर व्यू यानी पीछे देखने के लिए जो शीशे लगे होते हैं गाड़ी में, वो किस तरह के शीशे होते हैं? आपने देखा होगा गाड़ियों में, कारों में साइड मिरर जो होते हैं वो कौन से मिरर होते हैं? तो उत्तल यानी कॉन्वेक्स मिरर इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, पंचतंत्र का लेखक कौन है? तो ऑप्शन डी विष्णु शर्मा इसके लिए राइट आंसर है। विष्णु शर्मा एक भारतीय विद्वान और लेखक थे जिन्होंने दंत कथाओं का संग्रह पंचतंत्र लिखा था। विष्णुगुप्त यहाँ पर गलत टिक किया गया है। 155 का डी जो है राइट ऑप्शन होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? ऑप्शन ए जो है 156 के लिए राइट आंसर हो जाएगा मीरा साहिब फातिमा बीबी, इनका पूरा नाम है एम फातिमा बीबी या मीरा साहिब फातिमा बीबी। ये जो थी वर्ष 1989 में इस पद पर नियुक्त होने वाली यानी सर्वोच्च न्यायालय में न्यायमूर्ति के पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला न्यायाधीश थी। इसके बाद उन्हें 3 अक्टूबर 1993 को मान, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की सदस्य बनाया गया और ये तमिलनाडु की पूर्व राज्यपाल भी रह चुकी हैं। तो 1989 में ये जो थी सर्वोच्च न्यायालय में महिला न्यायाधीश नियुक्त हुई थी और ये देश की पहली महिला न्यायाधीश थी सर्वोच्च न्यायालय में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। गुप्तचर एजेंसी केजीबी किससे संबंधित है? Detective agency KGB is associated with option B रूस इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा रशिया। रशिया की डिटेक्टिव एजेंसी है केजीबी। बात करें यूएसए की, यूएसए की सीआईए है, रशिया की केजीबी है, इजराइल की मोसाद है, स्विस इंटेलिजेंस एजेंसी स्विट्जरलैंड की है। बात करें हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान की तो आईएसआई पाकिस्तान की सीक्रेट एजेंसी है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। भारत की सीक्रेट एजेंसी की बात करें तो इसका नाम रॉ है, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, और सीआईए को, यूएसए की सीआईए को और इजराइल की मोसाद को काफ़ी स्ट्रॉन्ग माना जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ऑप्शन डी क्षेत्रफल के अनुसार निम्नलिखित में से विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो वेटिकन सिटी है। मान्यता प्राप्त सबसे छोटा देश विश्व का वेटिकन सिटी है, क्योंकि इसका जो क्षेत्रफल है वो 0.44 स्क्वायर किलोमीटर है। आप देख सकते हैं एक स्क्वायर किलोमीटर भी नहीं है टोटल, 0.44 स्क्वायर किलोमीटर है। और कुल जनसंख्या जो है 800 है, यहाँ पर कुल 800 लोग हैं। और मान्यता प्राप्त है कि वेटिकन सिटी को अलग से देश की मान्यता भी मिली है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। एक सी लैंड करके भी एक देश है, लेकिन उसको मान्यता प्राप्त नहीं है, वो वेटिकन सिटी से भी छोटा है, पर मान्यता प्राप्त आपका वेटिकन सिटी है। ऑप्शन डी राइट आंसर है। बात करें विश्व की सबसे बड़ी देश की, इसके एरिया की बात करें तो रशिया का सबसे बड़े देश का एरिया जो है एक करोड़ सत्तर लाख अट्ठानवे हज़ार दो सौ के लगभग इसका स्क्वायर किलोमीटर में एरिया है। और दूसरी तरफ देखिए आप सबसे छोटे देश का 0.44 स्क्वायर किलोमीटर है। 159 ऑप्शन ए इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। विश्व में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा जो है अंग्रेजी है, तो लगभग 113 करोड़ यानी 113 करोड़ से ज़्यादा लोग जो हैं अंग्रेजी बोलते हैं विश्व में। जबकि दूसरे नंबर पर बात करें तो चीन की भाषा है जिसको लगभग 111 करोड़ लोग इस्तेमाल करते हैं बोलचाल में। और चीनी भाषा का जो ये बोली जाती है इसको मैंड्रेन भाषा बोलते हैं, मैंड्रेन भाषा। तो इंग्लिश के बाद मैंड्रेन है ये, जो कि ऑप्शन सी में आपको दिखाया गया है। 159 का ए राइट ऑप्शन है। 160 में पूछा गया है विश्व की जल परिक्रमा करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? ऑप्शन बी इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा फर्डी फर्डिनांद मैगलन इसका नाम था। यहाँ पर मैगलन लिखा है तो पूरा नाम इसका फर्डिनांड मैगलन था। ये पुर्तगाल से संबंध रखता था। पृथ्वी की खोज का श्रेय जो है मैगलेन को ही दिया जाता है, फर्डिनांड मैगलेन को, Ferdinand Magellan, F E R D I N A N D. उसने अपने साथियों के साथ पृथ्वी का चक्कर लगाना लगाने को निकला था। ये ये 4 फरवरी 1480 को पुर्तगाल में पैदा हुआ था, जबकि 27 अप्रैल 1521 को इसकी मृत्यु हो गई। 160 का बी राइट ऑप्शन था। नेक्स्ट है the UNO was formed in the year, तो यूएनओ की स्थापना कब हुई, किस वर्ष हुई? 161 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। UNO was formed in the year 1945 और ये 24 अक्टूबर 1945 को ये बना था। इसका गठन हुआ था सैन फ्रांसिस फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया में, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स में है। और इसकी स्थापना जो थी वो द्वितीय विश्व युद्ध के परिणामों को देखते हुए की गई थी। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो 51 नेशंस थे, इक्यावन देश जो थे, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखने के लिए यूएनओ को फॉर्म करने के लिए आए थे, एक उद्देश्य से कि शांति और सुरक्षा रहे। और बात करें इसके हेडक्वार्टर की, तो इसका हेडक्वार्टर जो है न्यूयॉर्क में है, यूनाइटेड यूनाइटेड स्टेट्स में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें हमसे पूछा गया है NABARD is mainly associated with, option D right answer है। NABARD is mainly associated with agriculture and rural development. इसकी फुल फॉर्म की बात करें तो national bank for agriculture and rural development ही इसकी फुल फॉर्म है। एन से नेशनल बैंक, ए से एग्रीकल्चर, माफ कीजिए एन ए से नेशनल, बी से बैंक, ए से एग्रीकल्चर और आर डी से रूरल डेवलपमेंट। 12 जुलाई 1982 को इसकी फॉर्मेशन हुई थी, ये बना था। और नबार्ड का जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है। ये ministry of finance government of India के अंडर आता है नबार्ड, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
अमजद अली खान किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 163 है। ऑप्शन सी जो है सरोद इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। अमजद अली खान एक प्रसिद्ध सरोद वादक हैं जिन्होंने भारत सरकार द्वारा सन 1991 में कला के क्षेत्र में पद्म भूषण प्राप्त किया था, इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया था। बात करें फेमस संतूर वादकों की जो कि भारत में है, पंडित शिव कुमार शर्मा, भजन सोपोरी और तरुण भट्टाचार्य जो हैं ये संतूर वादक हैं। बात करें सितार वादकों की तो निशांत खान, अली अकबर खान और निखिल बनर्जी भी रहे हैं पहले, ये फेमस सितार वादक रहे हैं। तबला वादकों में जाकिर हुसैन जी का नाम आता है। इसके अलावा स्वपन चौधरी भी हैं, वो भी तबला वादक हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 163 का सी राइट ऑप्शन था। भारतीय सेना की उत्तरी कमान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? 164 में आपसे पूछा गया है headquarter of northern command of Indian army is located at. Option B Udhampur जो कि जम्मू कश्मीर में है, इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी रणजौर सिंह इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। रणजौर सिंह जी द्वारा लिखी गई थी तारीख ए रियासत सिरमौर नामक पुस्तक। जब आप सिरमौर डिस्ट्रिक्ट के बारे में पढ़ेंगे तो रणजौर सिंह ने अपनी पुस्तक तारीख ए रियासत सिरमौर के अनुसार जो था सिरमौर राज्य की स्थापना राजा रसालू ने की थी ऐसा लिखा था, जो कि जैसलमेर से आए थे। और सिरमौर का पुराना नाम आपको पता है सुरुघना था, ये भी पूछा जा सकता है। तो सुरुघना सिरमौर का पुराना नाम था। इसके अलावा और भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं बुक से कि द वंडरलैंड हिमाचल प्रदेश ये किसने लिखी, तो जगमोहन बलोखरा इसके लिए राइट ऑप्शन होगा। वैदिक आर्य और हिमाचल ये एम आर ठाकुर ने लिखी थी। Himachal Pradesh its shape and state, तो हिमाचल प्रदेश इसकी शेप और स्टेट जो है ये डॉक्टर वाई एस परमार द्वारा लिखी गई थी। डॉक्टर वाई एस परमार द्वारा पोलेंड्री इन हिमालयाज ये भी बुक इनके द्वारा ही लिखी गई थी। हिमाचल अतीत वर्तमान और भविष्य एक झलक जो है ये देवराज शर्मा द्वारा लिखी गई है। देवराज शर्मा द्वारा एक और बुक लिखी गई है हिमाचल प्रदेश परिचय। Himalayan district of Kullu and Lahaul Spiti ये ए पी एफ हारकोट द्वारा लिखी गई थी। हिमालयन आर्ट जेसी फ्रैंक की पुस्तक थी। Bilaspur past present and future Anand Chand की बुक थी। कुलुत देश की कहानी फेमस रही है, ये लालचंद प्रार्थी जी की, जो कि ऑप्शन बी में नाम दिया गया है, कुलुत देश की कहानी इनके द्वारा लिखी गई थी। कुल्लू एंड लाहौल ये बुक जो थी सी जी ब्रूस ने लिखी थी। बात करें चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की, तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी द्वारा उसने कहा था एक कहानी बुद्ध का कांटा, the Jaipur observatory and its builder. History of Mandi जो थी विक्रम कायस्थ की थी।
राहुल सांकृत्यायन की बात करें तो इनके अलावा इनके द्वारा किन्नर देश और हिमालय परिचय लिखी गई हैं। और हमारे पूर्व जो मुख्यमंत्री रहे हैं शांता कुमार जी, उनकी बुक्स हमने पहले भी डिस्कस की थी। धरती है बलिदान की, पहाड़ बेगाने नहीं होंगे, हिमालय पर लाल छाया, मृग तृष्णा, लाजो, राजनीति की शतरंज, ये सभी जो थी शांता कुमार जी की बुक्स थी। हिमालय अबोर्ड ऑफ लाइट ये निकोलस रॉरिक की थी। कंट्री लाइफ नोरा रिचर्ड की बुक थी। पीड़ पहाड़ारी जयदेव किरण की बुक थी। इसके अलावा वी सी ओहरी भी एक प्रमुख लेखक रहे हैं जिन्होंने हिमालय के हिमाचल के ऊपर बुक्स लिखी हैं। तो वी सी ओहरी द्वारा Himalaya folk art, Buddhist monastery in Himachal Pradesh, इसके अलावा चंबा पेंटिंग्स भी है वो वी सी ओहरी द्वारा लिखी गई है। हिमालय की कला एवं पुरातत्व ये भी वी सी ओहरी द्वारा लिखी गई हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। बहुत सी बुक्स हैं, बुक्स से भी कई बार एक आधा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है आपसे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन भी है, इससे हम इसमें हमसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी ट्रॉफी या कप जो है अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में शिमला में अन्नाडेल मैदान से प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन डी डुरंड कप जो है, तो आप जानते होंगे डुरंड कप जो है वो फुटबॉल से संबंधित है। अठारह सौ अट्ठासी में इसकी शुरुआत हुई थी। यह एशिया की सबसे पुरानी फुटबॉल प्रतियोगिता है, जबकि दुनिया की तीसरी सबसे पुरानी जो है फुटबॉल प्रतियोगिता है। और इसका नाम जो डुरंड कप रखा है, डुरंड कप, वो किसके नाम पे रखा है? तो इस टूर्नामेंट का नाम इसके संस्थापक सर हेनरी मॉर्टिमर डुरंड के नाम पे रखा गया है। उनका नाम था हेनरी मॉर्टिमर डुरंड, तो उन्हीं के नाम पे इसका नाम डुरंड कप रखा गया है। और ये फुटबॉल से संबंधित है, आप याद रखेंगे आप। और ये अठारह सौ अट्ठासी में सबसे पहले शिमला से ही शुरू किया गया था, ये इसका इतिहास है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक शेयर करते रहिए, साथ साथ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।